कश्मीर एक ऐसा राज्य है जो भारत ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में सबसे खूपसूरत जगाओं में से एक माना जाता है आज की इस वीडियो में मैं आपको कश्मीर के श्रीनगर गुलमर्ग टूर प्लान के बारे में डिटेल में बताने जा रहा हूँ कैसे आप कश्मीर गूमने जा सकते हैं क्या है सस्ता सही और आसान तरीका कश्मीर को गूमने का तो वीडियो को अंतर तक जरूर देखेगा और ऐसी ही एंटेटेनिंग और इंफर्मेटिव वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को कीजे सब्सक्राइब साथ में बल आइकन दबाने के बाद और नोटिफिकिशन पर क्लिक जरूर कीजेगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर भी जरूर कीजेगा तो चलिए आज घूनते हैं कश्मीर कश्मीर टूर में सबसे पहले बात करते हैं स्री नगर की श्री नगर कैसे पहुचा जाए अगर आप बाई फ्लाइट आना चाहते हैं तो देश के सभी बड़े बड़े शेहरों से डिरेक्ट फ्लाइट अवेलेबल हैं दिल्ली की बात करें तो पांच हजार से साथ हजार रुपे का टिकेट बनता है फ्लाइट में दिल्ली से श्र टिसी डॉट कॉम पर जाने के बाद दिल्ली के प्राइज की में बात करूं तो वोल्वो में चार्ज होट रहता है 2,199 रुपे सैमी नॉन एसी डिलेक्स बस की बात करूं तो अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं तो नजदी की जो रेलवे स्टेशन है वो जम्मू कटरा स्री नगर के बीच की दूरी 206 झुलो मेटर ऐप जम्मूर के आप पना होगा बनिहाल तक आने का कारण है और वही आपको बता देता हूं इनके बीच की दूरी 93 किलो मेटर है ऐब आप आते हैं तो तीन घंटे के सफर में आप 150 र्फित करने के बाद बाल करने के बाद से बनिहाल आ सकते हैं तो शेयर टैक्सी में 400-500 रुपे किराया लिया जाता है बनिहाल पहुच सकते हैं बनिहाल एक ऐसी जगह है जहां पर railway station मौझूद है बनिहाल से स्रीणियगर के बीच रेल सेवा चलती है बनिहाल railway station से हर एक अगप पर श्रीणियगर के लिए deem मिल जाती है ये रेल सफर बहुत ही खास होता है इस रेल सफर में आप कश्मीर की सुन्दर वादियों को इंजोय कर सकते हैं वहांके सुन्दर और आकरशक नजारों को देख सकते हैं इस जर्निंग में जो पूरा टाइमिंग रहता है करीब डेड़ गंटे कर रहता है और मात्र 35 रुपे क भी डिरेक्ट बस से आ सकते हैं जो 650 से 850 रुपे कराया लिया जाता है और शेयर टैक्सी में 500 से 1,000 रुपे क्राया लिया जाता है बट डिपेंड करता है सीजन पर तभी कट्रा से आपको शेयर टैक्सी वगरा मिल पाती है इसके अलावा आप अपनी परस्नल कार बाइक य इसी भी शेहर में आप असानी होटल में रुख सकते हैं लेकिन सीनेगर जो जाना जाता है वो अपनी हाूसबोर्ट के लिये बहुत ज़ादा फैमस है केरल के अलावा आप कशमीर में हाउसबोर्ट को इनजॉइ कर सकते हैं सीनरग में ड हाउस बोट भी डल जील में अवेलेबल हैं लेकिन डिपेंड करता है कि सही लोकेशन पर आप हाउस बोट का चुनाव करें क्योंकि हाउस बोट में स्टे करने के बाद अगर आपको शिर्नगर इसी दूसरी सैट्स को विजिट करने जाना है तो आपको वहां पर मोजूद शिकारा बोट को ही लेना पड़ेगा शिकारा बोट वोट होती है जो आपको हाउस बोट से शिनगर के दूसरी साइट्स पर विजिट करने जाना है वहाँ ड्रॉप करेंगे इन में चार्जिस लिया जाता है 10 से 50 रुपे हाउस बोट का चुनाव करते वक्त ये बात विशेश तोर पर धियान लगके कुछ हाउस बोट में फूड इंकलूड रहता है और कुछ हाउस बोट में फूड इंकलूड नहीं रहता है मेरे साब से अगर हाउस बोट में ही food facility अवैलेबल है तो वही ज्यादा बैस्ट होगा क्योंकि बार बार आपको शिकारा बोट यूज नहीं करनी पड़ेंगी वहना हर चोटी-चोटी चीज के लिए आपको सिकारा बोट का सहरा ही लेना पड़ेगा दूसरी छोर पर जाने के लिए तो लोकेशन ऐसी चूज करें जहां कम से कम समय में कम से कम रेंट पर आप स्टे कर पाएं इसके लाबा जो नॉर्मल होटेल्स शिनगर में अवेलेबल ह वह भी 500 रुपे से स्टार्ट हो जाते हैं जो 20,000 रुपे तक जा सकते हैं आप होमस्टे में भी रुख सकते हैं वह भी वहाँ पर एक पैस्ट ऑप्शन बना रहता है पट मेरे साब से हाउस बोट ज्यादा अच्छा ऑप्शन है शिनगर में स्टे करने के लिए अब बात क आप नागिन लेक घूमने जा सकते हैं जो डल जील का ही एक हिस्सा है इसके अलावा पनिशाद बाग घूमने जा सकते हैं जो डल जील के पास में ही इस्तिता और 46 एकड में फैला हुआ है इसके अलावा आप हजरत बल श्राइन घूमने जा सकते हैं आप चाहें तो पहाडी परिस्तेत है इसके लावा शालिमार बाग भी यहां का एक लोग प्रिय बाग है इसकी स्थापना 1619 मही थी आप टूलिप गार्डन जा सकते हैं जिसे इंद्रा गांधी मेमोरियल गार्डन के नाम से भी जाना जाता है जो स्री निगर का सबसे बड़ा गार्डन है यह तियत्र एकड में फैला हुआ है दोजर साथ में इसको बनवाया गया था जहां भी घूमने जा सकते हैं बाकि डल जील के आसपास घूमने का एक्सपिरेंस अपने आप में ही ब विजिट करने जा सकते हैं और उस दिन भी रात में आपको शेनगर ही स्टे करना पड़ेगा नेक्स दे का प्लान है यानि थार्ट दे का प्लान है गुलमर्ग जरूर जाइएगा गुलमर्ग एक ऐसी जगह है कश्मीर की जो भीहत खूबसूरत है और शेनगर से मातर 50 किलो या 3500 तक रहता है जिसमें वह आपको गुलमर्ग लेके जाएंगे और वापस भी आपको शेनगर ड्रॉप करेंगे तीसरा उप्शन है कि आप बस से चले जाएए सतर से एसी रुपे का टिकेट बनता है और आप गुलमर्ग पहुच जाएंगे अगर आप गुलमर्ग में स अब चुनाव आपको करना है कि आपको गुलमर्ग स्टे करना है या फिर मॉर्निंग में गुलमर्ग आने के बाद इवनिंग तक इंज्वय करने के बाद वापस शेनगर जाना है जो आपको सहील है कि आप कर सकते हैं अगर नाइट स्टे करना चाहते हैं तो दो हजार पच और दूसरा phase है कांग डोर से अपर हाइस्ट पॉइंट तक अगर आप सीजन में आते हैं यानि फर्वरी, मार्स या जुलाई तक आते हैं तो आप दोनों phase की गंडोला राइड एंजॉय कर सकते हैं तो आप सेकंड फेज की गंडोला राइड को एंजॉय नहीं कर पाएंगे तो कि वो बंद गर दी जाती है बहुत ज्यादा है वी स्नोफाल हो जाने के कारण अब आपको टिकेट प्राइस के बारे में बता देते हैं गुलमर्क से कांग डोर तक जो राइड है करीब 2-3 किलोम बनता है आप चाहें तो इसकी ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं गुलमर्क गंडोला.com पर जाने के बाद बट सेकंड फेज का टिकेट आप जब भी बुक करें जब आपका फस्ट फेज का टिकेट कंफर्म हो जाए मेरे साब से फस्ट फेज ही अगर करते हैं तो वही सूफि जा पाते हैं तीन साल से छोटे बच्चे का कोई टिकेट नहीं लिया जाता है और तीन साल से ऊपर के सभी बच्चे और बड़ों के लिए फुल टिकेट लेना पड़ता है तो गंडोला राई गुलमर्क की बहत खास है इसे इंज्वे जरूर करें गुलमर्क में आने के बा चारो के प्राइज भी अलग अलग है 1200, 1700, 2200 और 3500 रुपे आप इसे इंज्वे कर सकते हैं बहत खास है गुलमर्क की शनो मोबाइल इसके लाव आप शकींग को नज्वे कर सकते हैं 500 रुपे चार्ज लिया जाता है आप स्किंग को नज्वे कर सकते हैं एक राइड इससे आप कर सकते हैं चाहें तो फुल डे के लिए भी स्किंग को बुक कर सकते हैं और इंज्वे कर सकते हैं उसके चार्ज कुछ एक्स्टा रहेंगे स्नोबोर्डिंग भी आप वहन ज्वे कर सकते हैं सबके अलग अलग चार्ज रहते हैं सीजन और टूरिस्ट की स्ट्रेंथ के अगर आप स्रीनागर घुमने आते हैं तो गुलमर्गज जरूर आईएगा italy pains और भी गॉन्टे सानी से मिल जायेगा बैस्ट time कोई सा है श्री नगर गुलमर्ग को एंजोई करने का देखें मार्च से लेकर जुलाई तक सबसे यादा टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं क्योंकि श्री नगर गुलमर्ग में बहुत जादा स्नोफाल होता है विंटर के समय में तो कुछ जगहों पर रास्ते ब्लॉक हो जाते हैं बंद क स्नोफाल को एंजोई करना चाहते हैं तो नवंबर से लेकर फरवरी तक जरूर आईएगा इस समय बहुत जादा स्नोफाल के दोरान ही होती है वह सब एक्टिवेट हो जाती है इस समय भी काफी ज्यादा स्टूरिस्ट स्रीनगर और गुलमर्ग गूमने आते हैं बात स्रीनगर की जर्नी पूरी कर लेंगे और अच्छे से घूमने के बाद वापस चले जाएंगे बट अगर आप सीनगर के सब गुलमर्ग को इंक्लूड करना चाहते हैं और वही सब ट्रेन बस लोगल ट्रांसपोर्ट को यूज करना चाहते हैं तो आसानी से आट से दस हजार किसे दूसरे टूर के कमपैरिजन में इसके लाब मोबाइल नेटवर्क की बात करें तो मोबाइल नेटवर्क बेसिकली कश्मीर पहुचने के बाद प्रिपेट सिम आप काम करते हैं तो ऐसे में आपको ये टै करना होगा कि कश्मीर आने से पहले एक पोस्ट पेट सिम आज़ी आपको देखने के लिए मिलेगी श्रि नगार और गोलमर्ग में वीडीयो कैसी लगी कमें बॉक्स में जरूर बताईब कोई सब्सेट नगर रह गया थो वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर ढलते गा वीडियो को जाथ सब लाइक और शेर जरूर कीजेगा ऐसी entertaining और informative वीडियो तो आपके लिए लगातार बनाते रहेंगे तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब करके जाएगा बहुत-बहुत धन्यवाद